तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए सेकेंड सेमेस्टर के Geography यानी कि भूगोल के मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन एंड आंसर के बारे में। जिन जिन भी यूनिवर्सिटी में एमसीक्यू बेस पे यानी कि एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन आने वाले हैं, उन सभी विश्वविद्यालय व यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट, कॉलेज के स्टूडेंट के लिए इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जहां पर एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन आएंगे। और ये वीडियो यदि आपका सब्जेक्ट मेजर है तब भी आपके लिए महत्वपूर्ण है, माइनर है तब भी आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो वीडियो को कंप्लीट देखते रहिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और सब्जेक्ट आपका देखिए, सेमेस्टर आपका सेकेंड है और सब्जेक्ट आपका Geography है और प्रश्न पत्र यानी क्वेश्चन पेपर का नाम है ह्यूमन Geography यानी कि मानव भूगोल। तो प्रथम क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं था, इसलिए हम सेकेंड क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। तो आज की इस वीडियो का जो प्रथम प्रश्न है ये है कि मानव भूगोल क्रमबद्ध विश्लेषण करता है, मतलब कोई भी चीज़ होती है तो वो क्रमबद्ध होती है। उसी तरह मानव भूगोल जो है क्रमबद्ध मतलब कि स्टेप बाय स्टेप किस चीज़ का विश्लेषण करता है। तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है। जो सही उत्तर होगा वो हो जाएगा खा नंबर, मानव और पृथ्वी के मध्य संबंधों का क्रमबद्ध मतलब स्टेप बाय स्टेप विश्लेषण करता है, उसके बारे में जानकारी लेता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मानव भूगोल क्रियाशील मानव और अस्थिर पृथ्वी के परिवर्तनशील जो संबंध का अध्ययन करता है, ये जो पंक्ति है वो किसके द्वारा की कही गई है? तो ये जो पंक्ति है वो कही गई है, ये लाइन है सैम्पल प्रमुख, ठीक है, भूगोलवेत्ता है, प्रमुख विद्वान इनके द्वारा कही गई है। अगला प्रश्न है कि स्वयं मानव संस्कृत का सर्वश्रेष्ठ प्रतीक है, उपयुक्त कथन कौन से विद्वान का है? ठीक है, तो स्वयं मानव संस्कृत का सर्वश्रेष्ठ प्रतीक है, ये बात जो है वो कही है, ठीक है, जीन ब्रुन्स ने, इसलिए सही उत्तर का नंबर होगा। अगला प्रश्न है कि मानव भूगोल के अध्ययन का केंद्र बिंदु है, यानी जो मानव भूगोल है, ह्यूमन Geography है, इसके इसके अध्ययन, इसके मतलब कि जानकारी, अध्ययन का मतलब किसी चीज़ के बारे में जानकारी लेना, किसी के चीज़ के बारे में रिसर्च करना, समझना, सोचना, ठीक है, एनालिसिस करना, जानकारी लेना का जो मुख्य केंद्र है या फिर केंद्र बिंदु जो है वो कौन सा है? तो ध्यान रखेंगे सही उत्तर हो जाएगा वो है मानव, ग नंबर सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि ब्लास द्वारा प्रस्तुत मानव भूगोल की विषय सामग्री में जो सम्मिलित नहीं है वह क्या है? तो इसमें यानी कि ब्लास यानी कि प्रमुख जो भूगोलवेत्ता हैं, इनके मानव भूगोल का जो विषय है और इनकी सामग्री में जो सम्मिलित नहीं है इन ऑप्शनों में से, या फिर इन्होंने जिस चीज़ के बारे में चर्चा नहीं की है अपने, ठीक है, द्वारा प्रस्तुत ह्यूमन Geography में, उसका नाम है उद्योग, इसके बारे में उन्होंने चर्चा नहीं की है, बस बाकी सभी के बारे में की है। अगला प्रश्न है कि राज्य का जैव सिद्धांत किस विद्वान द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो ध्यान रखेंगे बहुत ही कॉमन और बहुत ही सटीक क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट भी है। उनका नाम है ऋतजल, ठीक है, ऋतजल प्रमुख विद्वान और भूगोलवेत्ता भी हैं, याद रखेंगे।
अगला प्रश्न है कि वर्तमान भूत की कुंजी है, ये बात कौन से विद्वान ने या फिर किस विद्वान द्वारा प्रतिपादित किया गया है? तो ये बात जो है वो जेम्स हटन के द्वारा की गई है, इसलिए सही उत्तर गा नंबर होगा। अगला प्रश्न है कि भूगोल के मानवतावादी विचारधारा के प्रतिपादक कौन से विद्वान है? ठीक है, तो ध्यान रखेंगे उनका नाम है टॉन। क्या नाम है? टॉन। का नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि किसने मात्रात्मक क्रांति को भूगोल के उद्देश्य, ठीक है, भूगोल के उद्देश्य और अभिप्राय को तीव्र परिवर्तन के रूप में वर्णित किया है, उस विद्वान का नाम आपको बताना है। तो उस विद्वान का नाम है बर्टन। का नंबर सही उत्तर होगा। देखिए मैं आपको जो क्वेश्चन बता रहा हूँ उनको ध्यान से समझते रहिएगा, ठीक है, क्योंकि ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साबित हो सकते हैं आपके एग्जाम में। अगला कि कौन से विद्वान ने या फिर किसने भूगोल को कोरोलॉजिकल साइंस के रूप में परिभाषित किया है? तो कोरोलॉजिकल साइंस के रूप में जिन्होंने परिभाषा दी है भूगोल की, उनका नाम है हिटनर। का नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि ए, चल जलीय दाल सिद्धांत किसने दिया था? चल जलीय दाल सिद्धांत कौन से विद्वान ने दिया था? ठीक है, तो याद रखेंगे उनका नाम है R E Hutton. R E Hutton का नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि एक रूपतावाद का सिद्धांत किसने दिया है? एक रूपतावाद का सिद्धांत कौन से विद्वान ने दिया है? ठीक है, याद रखेंगे सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर गा, हटन एक विद्वान है, इन्होंने ही दिया है, या फिर भूगोलवेत्ता भी है, सही उत्तर यही होगा। अगला प्रश्न है कि थीसेन बहुभुज का सर्वप्रथम प्रयोग कौन से विद्वान ने किया है? तो थीसेन बहुभुज का जो सर्वप्रथम प्रयोग है जिसने किया है उनका नाम है वोग। क्या नाम है? ओग। खा नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि प्रोफेसर ब्लास ने भूगोल के क्षेत्र में छह तथ्यों का समावेश, मतलब कि छह तथ्य हैं, छह फैक्ट है, उनका समावेश किया है। निम्न में से कौन सा तथ्य गलत है, बाकी सब सही है। तो इनमें से जो एक गलत है वो है मानवीय विकास में घटक, यानी कि गा नंबर। अगला प्रश्न है कि ऋतजल मानव भूगोल के जनक माने जाते हैं, उनके द्वारा लिखित कौन सी पुस्तक है? मतलब कुछ लोग या फिर कुछ विद्वान आ, मानते हैं कि ऋतजल भी ह्यूमन ज्योग्राफी के फादर हैं और काफ़ी लोगों ने पुष्टि भी की है, लेकिन यहाँ पर एक ट्विस्ट भी है कि ऋतजल मानव भूगोल के जनक माने जाते हैं और उनके द्वारा जो पुस्तक लिखी गई है वो कौन सी है, उनके द्वारा जो रचना लिखी गई वो कौन सी है। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एंथ्रोपोजियोग्राफी। ठीक है, एंथ्रो प्रोजियोग्राफी सही उत्तर खा नंबर होगा। और इस बात को ध्यान रखेंगे जहाँ पर हालाँकि इस कुछ बारे में हम आपको बाद में डिस्कस करेंगे, आप जान लीजिए इनके द्वारा लिखित ठीक है, एंथ्रोपोजियोग्राफी पुस्तक है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी शाखा मानव भूगोल की शाखा नहीं है? तो इनमें से एक ऐसी शाखा है जो ह्यूमन ज्योग्राफी की शाखा नहीं है, बाकी सभी हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब्रह्मांड भूगोल। ये मानव भूगोल की ब्रांच यानी शाखा नहीं, बाकी प्रजाति भूगोल, ठीक है, सामरिक भूगोल, सामाजिक भूगोल, ये सभी मानव भूगोल की ब्रांच शाखाएँ हैं। अगला प्रश्न है कि निम्न में से मानव भूगोल की किस शाखा में सांस्कृतिक मानव शास्त्र का अध्ययन करते हैं? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा, आपको बताना कमेंट सेक्शन में मालूम है तो बेशक बता सकते हैं। फिलहाल इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर गा, प्रजातीय भूगोल। अगला प्रश्न है कि रिपब्लिक पुस्तक के लेखक निम्न में से कौन है? तो रिपब्लिक पुस्तक के लेखक का नाम है, ध्यान रखेंगे, सिंपल नाम है, क्या ना, एक मिनट, हाँ, रिप, रिपब्लिक की बात हो रही है, एक मिनट, हाँ, रिपब्लिक पुस्तक के लेखक निम्न में से कौन है? तो उनका नाम है वो दिन, ठीक है, वो दिन, खा नंबर से उत्तर होगा। अगला है कि निम्न में से किस भूगोलवेत्ता का संबंध फ्रांस से नहीं है, बाकी सभी का है। तो एक प्रमुख विद्वान है जिनका संबंध फ्रांस से नहीं है, उनका नाम है शैम्पुल, घा नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि इन्फ्लुएंस ऑफ जियोग्राफिक इन्वायरमेंट नामक पुस्तक कौन सी विद्वान की है या फिर कौन से विद्वान ने इसकी रचना की है? तो उनका नाम है सैम्पुल, ठीक है, इन्होंने इस पुस्तक की रचना की है। अगला प्रश्न है कि मानव भूगोल में अध्ययन किया जाता है किस चीज़ का? तो मानव भूगोल में अध्ययन किया जाता है मानव एवं पृथ्वी का, इस बात को ध्यान रखेंगे। मानव भूगोल में अध्ययन किया जाता है मनुष्य का और पृथ्वी पर जितनी भी चीज़ें उपलब्ध हैं, चाहे वो पहाड़, पठार, नदी, समुद्र, ठीक है, इन सब चीज़ों के बारे में, ठीक है, सही उत्तर ग नंबर होगा। अगला प्रश्न है कि मानव भूगोल में विस्तृत अध्ययन किया जाता है, मतलब कि बहुत ही डिटेल में अध्ययन किया जाता है किस चीज़ का? तो ध्यान रखेंगे, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, जनंकिकी, घ नंबर सही उत्तर होगा, याद रखेंगे। अगला कि मानव इतिहास नामक पुस्तक किसकी कृति है, मतलब कि एक रचना है, एक पुस्तक है जिसका नाम है मानव इतिहास, ये कौन सी विद्वान की है? तो उनका नाम है हे, ठीक है, हेरोडोटस, हेरोडोटस की पुस्तक है, का नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि मानव भूगोल के सिद्धांत, मानव भूगोल के सिद्धांत किसकी कृति है? एक रचना है, एक पुस्तक है जिसका नाम है मानव भूगोल के सिद्धांत। तो ये जो रचना है या फिर ये पुस्तक है, ये प्रमुख विद्वान ब्लास की है, ग नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि इतिहास समय पर, सॉरी, इतिहास समय का परिचायक है जबकि भूगोल स्थान का, उपयुक्त में से ये कथन कौन से विद्वान का है? तो ये जो कथन है, ये जो लाइन है, ये कांट महोदय जी की है, का नंबर सही उत्तर होगा।
अगला प्रश्न है कि इतिहास का भौगोलिक परिचय नामक पुस्तक की रचना किसने की है? एक पुस्तक है जिसका नाम है इतिहास का भौगोलिक परिचय। तो ये पुस्तक जो है वो लिखी गई है मिस्टर फेब्रे विद्वान के द्वारा। का नंबर सही उत्तर होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि मानव भूगोल के तथ्यों की व्याख्या करने वाले भूगोलविद में कौन एक शामिल नहीं है? तो एक प्रमुख विद्वान है वो शामिल नहीं है, उनका नाम है कांट। घा नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि एल्सवर्थ, ठीक है, हंटिंगटन ने मानव अभिव्यंजना में निम्न में से किस एक को शामिल नहीं किया है? तो उसका नाम है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, इनमें ऑप्शन दिए गए हैं, जो ऑप्शन सही होगा हो जाएगा खनिज पदार्थ। घा नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा तथ्य भूमि के अनु उत्पादक व्यवसाय संबंधित, सॉरी, अनुत्पादक व्यवसाय संबंधित तत्व में सम्मिलित है? ठीक है, तो जो सम्मिलित हुए हैं मानव बस्तियाँ। अगला प्रश्न है कि एक विश्व की और एक विश्व की और नामक मानव भूगोल के तथ्य को निम्न में से किस विद्वान ने सम्मिलित किया है? तो उस विद्वान का नाम है डीकेन एवं पिट्स। गा नंबर सही उत्तर होगा। अगला भैया प्रश्न कह रहा है कि परिवर्तन प्रकृति का नियम है, ये कथन किसका है? तो आप सभी हम जानते हैं कि जो बदलाव है, परिवर्तन है, वो भगवान का यानी प्रकृति का नियम है। ये जो बात है, ये जो पंक्ति है, बहुत ही पॉपुलर है, आप सभी जानते भी होंगे। ये ब्रून्स विद्वान के द्वारा कही गई है। और समय रहते और समय समय के साथ परिवर्तन होना चाहिए और परिवर्तन होता भी रहता है और परिवर्तन प्रकृति का नियम है, ठीक है। और ये जो कथन है ब्रून्स के द्वारा कहा गया, याद रखेंगे, काफ़ी पॉपुलर क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है कि परिवर्तनशीलता या क्रियाशीलता के सिद्धांत में निम्न में से कौन सा तत्व प्रधान है? तो ध्यान रखेंगे, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर उपयुक्त में से सभी, क्योंकि पृथ्वी की आंतरिक शक्तियाँ भी हैं, पृथ्वी की गतियाँ भी हैं, जैविक शक्तियाँ भी हैं, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा उपयुक्त में से सभी। अगला है कि निम्न में से कौन विद्वान निश्चयवाद की विचारधारा का समर्थक है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब्लास, ये है, ठीक है, निश्चयवाद की विचारधारा के समर्थक। अगला है कि रुको और जाओ अवधारणा का प्रतिपादन कौन से विद्वान ने किया है? तो उस विद्वान का नाम है ग्रिफिथ टेलर। का नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि मानव भूगोल में संभववादी विचारधारा के प्रवर्तक कौन से विद्वान हैं? तो उनका नाम है, ध्यान रखेंगे, फेब्रे नाम है। खा नंबर सही उत्तर होगा इसका। अगला है कि नवनिश्चयवाद के प्रवर्तक कौन है? तो नवनिश्चयवाद के प्रवर्तक हैं ग्रिफिथ टेलर, प्रमुख विद्वान हैं ये भी। का नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि किस भूगोलवेत्ता का कथन है कि मानव एक ही साथ कर्ता एवं निश-, फिर से पढ़ते हैं, किस भूगोलवेत्ता या फिर कौन से विद्वान का कथन है कि मानव एक ही साथ कर्ता एवं निष्क्रिय दोनों भूमिकाओं का निर्वहन करता है? ये जो पंक्ति है, ये जो लाइन है, वो कही गई है ब्लास प्रमुख विद्वान के द्वारा। अगला प्रश्न है कि मानव जाति की उत्पत्ति एवं विकास के संबंध में प्राणी विकास का सिद्धांत नामक पुस्तक है, उस पुस्तक के लेखक कौन है? तो उसके लेखक हैं डार्विन। आपने सुना होगा डार्विन के बारे में बहुत अच्छे से, प्रमुख विद्वान है। अगला है कि सबसे प्राचीन मानव के अवशेष, सबसे प्राचीन मानव के अवशेष किस देश में प्राप्त हुए हैं? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर मिस्र में प्राप्त हुए हैं। ठीक है, अगला है कि मिस्र के फय्यूम नामक स्थान से प्राप्त हुए प्रथम प्राइमेटस अवशेष को क्या कहा जाता है? तो सबसे पहले जो अवशेष प्राप्त हुआ है, ठीक है, मिस्र में, उसका जो नाम है ध्यान रखेंगे पैरापिथेकस, खा नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि चीन में होमो इरेक्टस को किस नाम से पुकारा जाता है? तो बयालीस नंबर जो प्रश्न है इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, सिन एंथ्रोपस। अगला प्रश्न है कि होमो इरेक्टस वंश के मानव अवशेष सर्वप्रथम जावा में किस स्थान से प्राप्त हुए हैं? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ट्रिनिल से प्राप्त हुए हैं, का नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि होमोसेपियंस, आप लोग जानते हैं कि होमोसेपियंस जो है वो मनुष्य का वैज्ञानिक नेम है और मेधावी मानव का विकास हुआ है कितने हजार वर्ष पूर्व? तो चौवालीस नंबर जो प्रश्न है इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का पैंतीस से पचास हजार वर्ष पूर्व, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि मेधावी मानव अथवा होमोसेपियंस की उत्पत्ति निम्न में से किस युग में हुई थी या फिर हुई जाति मानी जाती है? तो पैंतालीस का सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, प्लामोसीन, ठीक है, प्लामोसीन युग से। अगला प्रश्न है कि अभिनूतन काल निम्न में से किस कल्प से संबंधित है? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा चतुर्थ कल्प से संबंधित है, गा नंबर। एशिया या यूरोप के निवासियों को निम्न में से क्या कहा गया है? तो यूरोप एवं एशिया के निवासी को जो कहा गया है वो कहा गया है काके साइड, ठीक है, खा नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि अभिनूतन काल में उत्तरी पूर्वी एशिया से उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका की ओर मानव का प्रसार हुआ है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा सुंडा जल डमरू मध्य से होकर इसका प्रचार प्रसार हुआ, ध्यान रखेंगे, ग नंबर सही उत्तर होगा। अगला कि अभी ठीक है, आ, क्या लिखा है, अभिनूनत काल में मानव जाति के वसाव क्षेत्र विकसित हुए हैं। तो ध्यान रखेंगे सही उत्तर हो जाएगा अनुकूल जलवायु वाले क्षेत्रों में इसका जो है वो विकास हुआ है या फिर विकसित हुए हैं। तो इस प्रकार आज के इस वीडियो में करीब करीब फिफ्टी पचास क्वेश्चन आंसर मैंने आपको बताए जो कि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। धीरे धीरे तैयारी करते रहिए, एक दो बार मतलब एक बार वीडियो देखने से कोई भी आपको क्वेश्चन का आंसर तैयार नहीं होगा। जानकारी के अनुसार मैं बता रहा हूँ, कम से कम दो से तीन बार वीडियो देखिए ताकि आपके मन में, आपके दिमाग में वो क्वेश्चन बैठ जाएं और आपको ध्यान रहे। बाकी आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद।